जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। सबसे पहले उन सारी कैंडिडेट्स को बहुत बहुत शुभकामनाएं जिन्होंने दरोगा पीटी का रिजल्ट सफलतापूर्वक क्वालिफाई किया है। मैं उन्हीं लोग के बारे में बात करूंगा, लेकिन उन सारे फ्रेंड्स के लिए भी थोड़ा मैं दो शब्द बोल दूं जिनका इस एग्ज़ाम में रिजल्ट नहीं हुआ है। आप लोग को निराश बिल्कुल भी नहीं होना है। हम समझते हैं बहुत मन में मतलब निगेटिव थॉट आते हैं, उन सब से आप लोग को आगे निकलना है और अपने आप से पूछना है कि हमसे क्या गलती हुई है, कहाँ हमसे चूक हुई है कि मेरा रिजल्ट नहीं हुआ है। आप लोग को उसी कमियां पर काम करना है और आगे के एग्जाम के लिए फिर से खड़े हो जाना है। अब हम आते हैं वे कैंडिडेट जिनको एक महीना बाद मेंस देना है। समय बहुत ही कम है, एक महीना, और आप लोग का mains exam देना है। यही mains exam आपका तय करेगा कि आपके कंधे पर डबल स्टार लगेंगे या नहीं लगेंगे। तो इन एक महीना में आप लोग को क्या करना है और क्या नहीं करना है, इस बारे में हम बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले इसके प्री प्रिपरेशन की जहाँ तक बात है तो आपको इसके पहले आपको इसका सिलेबस समझना होगा। पीटी के सिलेबस में और मेंस के सिलेबस में बस एक यही अंतर है कि प्रीलिम्स में जो करेंट अफेयर्स का सेक्शन होता है उसको हटाकर यहाँ पर मैथ और रीजनिंग रखा जाता है। मतलब आपको मैथ और रीजनिंग पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है और जब तक आप लोग मैथ और रीजनिंग पर ध्यान नहीं दीजिएगा तब तक आप लोग मेंस रिजल्ट का कल्पना नहीं कर सकते हैं, क्योंकि 100 में 20 क्वेश्चन मैथ रीजनिंग से आना एक बहुत बड़ी बात होती है। तो वैसे कैंडिडेट्स जिसका मैथ और रीजनिंग थोड़ा वीक है वो अलग से इसके लिए एक ऐसा बुक ले लेंगे जिसके माध्यम से आपका कम से कम बेसिक कंप्लीट हो जाए, किसी भी चैप्टर का बेसिक कंप्लीट हो जाए। और वे कैंडिडेट्स जिनका मैथ ठीक है वो प्रैक्टिस सेट से ही उनका काम चल जाएगा, क्योंकि प्रैक्टिस सेट में मान लीजिए कि टोटल 20 में से अगर 13-14 मैथ पूछता है तो हर एक चैप्टर से एक दो मैथ होगा, तो आपका 10 चैप्टर आपका धीरे धीरे मतलब एग्जाम तक बहुत सारा जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। और इसके साथ हम बात करते हैं और जो जीएस है उसके बारे में। पीटी के लिए जैसे आप लोग पढ़ रहे हैं सेम उसी पैटर्न में पढ़ना है, क्योंकि आपका रिजल्ट हुआ है मतलब आपका पढ़ने का स्ट्रेटजी सही है तभी आपका रिजल्ट हुआ है। बिल्कुल उसी स्ट्रेटजी पर आगे बढ़ना है। और इसके साथ में पीटी के दौरान जो भी चीज़ आपको लग रहा था कि ये चीज़ हमसे छूट गया है उसको आप लोग कवर करना है, साथ में जो भी पढ़े हैं उसका रिवीजन करना है। और आज से आप लोग को डेली एक प्रैक्टिस सेट लगाना है। इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से आपका मैथ क्लियर होते जाएगा और जितना भी जीएस का डिस्क्रिप्शन दिया रहता है पीछे वो भी आपको पढ़ना है। साथ में इसके लिए मेंस के लिए जहाँ तक बात है, एक मैं आप लोगों की बुक प्रिपेयर करता हूँ, क्योंकि हमको ऐसा लगता है कि प्रीलिम्स की तुलना में मेंस का जो क्वेश्चन रहता है 20 से 25 परसेंट परसेंट उसका जो स्टैंडर्ड रहता है वो हाई रहता है।
तो इसके लिए आप लोग को मैंने जैसा कि पिछला वीडियो में बताया था, आप लोग को घटना चक्र का बुक ले लेना है। इसमें जितने भी क्वेश्चन आंसर हैं सबको आ, सबको आपको पढ़ जाना है, क्योंकि मैंने मेंस के एग्जाम में देखा था जो मैंने दिया था उसमें दो क्वेश्चन हूबहू उसी से मतलब टकराए थे, मतलब बहुत सारे क्वेश्चन टकराए थे। मैंने चूँकि बहुत कम किताब पढ़ा था इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो इसको आप लोगों को बिल्कुल क्लियर कर लेना है और प्रैक्टिस सेट बिल्कुल आज से प्रैक्टिस सेट आप लोगों को स्टार्ट कर देना है। और साथ में एक और चीज़ है, चूँकि बिहार का एग्ज़ाम है तो सिलेबस यहाँ पर कभी-कभी हम ऐसे देखते हैं कि सिलेबस के बाहर से भी कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं। तो आप लोग जो भी पीटी के टाइम में करंट अफेयर्स पढ़े थे उसके लिए डेली कम से कम आधा घंटा जरूर दीजिएगा। क्या पता मेंस में दस क्वेश्चन इससे पाँच क्वेश्चन आ जाए, कोई नहीं जानता है, चूँकि सिलेबस में नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग को रिस्क नहीं लेना है, क्योंकि ये मेंस है और यही मेंस आपको तय करेगा कि आपके कंधे पर स्टार लगेंगे या नहीं लगेंगे। तो ये जो एक महीना का समय है इसमें आप लोग को पढ़ने के साथ साथ कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो नहीं करनी है। सबसे पहले आप लोग को अभी अपनी दुनिया से बिल्कुल कट जाना है। फ्रेंड्स, रिश्तेदार जो भी हैं उनसे आप लोग को दूरियां बनाना है, क्योंकि वहाँ से अगर आप लोग दूरियां नहीं बनाएंगे तो अपने एग्जाम पर फोकस नहीं कर पाएंगे। ये पीटी नहीं है, मेंस है। यहाँ पर जो भी मिलेंगे धुरंधर ही मिलेंगे आपको। ध्यान रखना है, लमसम जो भी पच्चीस हज़ार के आसपास रिजल्ट हुआ है उसमें से आप लोग को बारह सौ पचहत्तर के अंदर आना है। तो मेहनत भी उसी कैटेगरी की होनी चाहिए, मतलब जितना आपकी क्षमता है उतना आपको मेहनत करना है, अपना एक एक मिनट इसमें लगाना है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, यही एक महीना आपका जीवन का जो भी आगे का रास्ता है वही तय करेगा कि आपके कंधे पर स्टार लगेंगे या नहीं लगेंगे। बस एक महीना की बात है, बिल्कुल दुनिया से कट जाइए, अपना सारा फोकस एग्जाम पर लगाइए, एक एक मिनट एग्जाम पर झोंक दीजिए बस। और एक चीज़ मैं कहना भूल गया कि अगर आप लोग को मैथ्स से रिलेटेड कोई भी दिक्कत होता है, चाहे रीजनिंग से, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा Telegram का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जुड़ सकते हैं मुझसे। और जो भी आप लोग को डाउट होगा, चाहे मैथ बनाने में प्रॉब्लम होगा, उसको हम लोग हम अपने तरफ से उसको समाधान करने की कोशिश करेंगे। लेकिन कैसे भी आप लोग बढ़िया से पढ़िए, हम कोशिश करेंगे कि इस प्रिपरेशन में आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। मुझसे जितना हो सकेगा आप लोग का सहायता हेल्प बिल्कुल करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और आ, आगे का एक महीना पूरी तरह से आप लोग उसमें झोंक दीजिए, जितनी भी ताकत है अपनी ताकत उसमें झोंक दीजिए और अपने कंधे पर डबल स्टार लगाइए। ऑल the best, जय हिंद।